वेलकम तू राजेश किचन, आज राजेश किचन में हम आपको मस्रूम काली मिर्च बना के दिखाते हैं, बहुत ही लाजवाब और बहुत ही टेश्टी सब्जी ये बनता है, ये शुरू करते हैं, ये हमने मस्रूम ले लिया है तीन पैकेट और इसको बड़े मस्रूम को चा आयल हमारा गरम हो गया है, अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, ये हमने दाल चीनी ले लिया है, एक इंच टुकड़े का, दो हरी लाची, एक बड़ी लाची, चार-पांच लओं, आदा चम्मत जीरा और आरदस काली मिर्च, इसको इसी में डाल देते हैं, अब तीन-चार हरी मिर्च लिया है, दस-बंदरा लहसुन के कलिया लिए एक इंच अद्रक का टुकड़ा लिया है, इसको भी इसी में रफली काटके डालेंगे, अब इसको हलका सा सेलो प्राई करना है, बहुत जादा दार्क ने करना है, प्याज को हमने एक ज़म रफली काटा प्याज को हमारा लगभव लगभव पग्या है, तांस्परेंट हो गया है, देख लिजे अब इसी समय में डालेंगे आठ दस काजू, इसको भी हलका सा सौते कर लेंगे इसी के साथ, बस प्याज हमारा एक ज़म डन हो गया है, तो हम घय सौप कर देते हैं, ठंडा करके इस अब इसी आयल में हम अपना मस्रूम भी फ्राइ करेंगे, इस तरीके से फ्राइ करने से मस्रूम अपना पानी रिलीज करेगा, पानी को हमको एक्दम से सुखा देना है, अच्छे से इसको फ्राइ करना है, आप देख रहे ना, इसको फ्राइ करने के लिए हमने डाला था, अपना पानी कितना रिलीज कर रहा है, अपनी को एक दम से सुखा देना है, देखिए पूरी तरीके से पानी इसका सुच गया है, अब हम तो इतना ही फ्राई करना है, अब हम इसको एक बॉल में टांस्पर कर लेते हैं, तो चलिए हम अपनी गिरेवी तयार कर लेते हैं, इसी फ्राई पेन में जिसमें अमने मस्रूम फ्राई किया था, उसी में लगबग 2 चम्मच डेशी घी डाले हैं, घी हमारा अच्छे से गरम हो गया है, अब हम इसमें डालेंगे 2-3 तेश बत्त्रा, प्याज का पेस्ट जो तार दैलों देले, फूस्थी तोह से या है, अब इसी समें अखको इसमें डालना है, करीव एक चम्मच द जनीया पावडर, अधिकन मसरूम काली मीर्च वह तो दरदरा ले लिया है इसको यह है अन्यी पेर विजितक जलोOh श्लॉ कमलो कर लियना है जब अधिकरी रहन sagt लिए सुमкого शच्ताइब stopping right is अब इसको इसी में डारेंगे, अब दही डारने के बाद हमको अच्छे से जल्दी जल्दी चलाना है क्योंकि दही ऐसे फट जाएगा, अब इसी समय हम इसमें नमक भी एड़ कर लेंगे, नमक आपने टेस्ट के साफ साइड कीजे, इसी स्टेज पे हम अपना जो मस्रूम प् पाँच इनट तक पठाना है, यह खोल के चेक करते हैं, यह देखिए, मस्रूम हमारा एकदम से पग्या है, यह तो क्योंकि प्राइग करके समय है, यह हाफ डन हो गया था, अब आप इसमें पानी एड़ करेंगे, पानी हम बॉइल करके लेंगे, आप पानी आप पानी आप कोई भी सब्जी दनाई है, आप गरम पानी करके डालें उसमें उसका टेस्ट बढ़ा जाता है, इसकी क्रेवी तीक ही रहती है, बस हम को इसी तरीके की ग्रेवी पसंद है, अब इसी समय हम इसमें आइड करेंगे लगबक आधा चम्मच कसूरी मेती, इसको हम करस करके डाल करेंगे इसको हमने हलका सा बुन के ले लिया है, आधा चम्मच ए थोड़ा कम गरम सब्सक्राइब, इसमें सब चीजों के इसमें मिला लेते हैं, मस्रूम की सब्दी हमारी लगबक तैयार है, रिछनेस लाने के लिए इसमें डालेंगे थोड़ा सा मलाई, इसमें डालेंग इसमें अच्छे से मिल जाए, आईए पूल के चेक कर लिते हैं, यह देखे, अब इसी समय हम धन्या भी इसमें एड़ करके इसको फिनिश करते हैं, अब हमारा बिल्कुल एड़ी है, अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं, यह देखे, कितना लहगर, मस्रूम, काली मिर्श बनके तयार हैं, अगर आपको यह रेश्पी हमारी अच्छी लगी हो, तो लाइक और सेर जरूर कीजिएगा, और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल बढ़ी है, थैंक यू.